आल्राइट क्या आप लोगों को भी इन में से कोई सवालों के जवाब चाहिए मैं 12th के बाद Cybersecurity में कैसे जाऊँ 10th के बाद Cybersecurity में कैसे जाऊँ मैं Master degree कौनसी करूँ Bachelor degree कौनसी करूँ अगर मैं पहले से जॉब कर रहा हूँ कोई और-और मुझे Cybersecurity की जॉब में आना है तो मैं कैसे आऊँ मेरे घर की condition खराब है पैसे नहीं है तो मैं course कैसे करूँ certificate कैसे करूँ मुझे 11-12 नहीं करना है मैं 10th के बाद directly diploma करके Cybersecurity में जा सकता हूँ या नहीं जा सकता हूँ ये सब कुछ करने के बाद क्या मैं job ले सकता हूँ और job लूँगा तो कैसे लूँगा ये सारे सवाल अगर आपको है आज की ये वीडियो आपके इन सारे सवालों के detail में correct, absolute जो आज तक किसी ने नहीं बताया हो वो technique के साथ देने वाला हूँ आप लोग वीडियो को end तक देखना नीचे time stamp दिया होगा आपको जो भी समझे कोई सवाल है वो सवाल का time stamp है वहाँ पर जाकर click करके वो सवाल का जवाब ले लेना और मैं suggest करूँ का आप पूरा वीडियो देखेंगे वीडियो है साइबर सिक्यूरिटी का एप्सुलूट करेक्ट हंड्रेट परसंट पाथ वे तो विडियो को आराम से देखना चिल मार के देखना करेक्ट इंफॉर्मेशन दूगा और एकदम पॉइंट टूपॉइंट इंफॉर्मेशन दूगा यहां वहां बातों को नहीं गुमाँगा तो मैं आप लोगों को सबसे पहले स्क्रिन के ऊपपर बनाया आपको दिखाता हूँ यह पाथ मैंने आफ़ी लोगों के लिए रिसर्च करके बनाया है कुछ दिनों तक मैं जब वीडियो नहीं बना रहा था तब मैं कुछ research कर रहा था, तो वो research यहाँ पर मैं आपके सामने लिकर आया हूँ, यहाँ पर यह जो techniques हैं, इसमें से कुछ techniques मैंने खुद implement करी हुए, खुद मैंने इसको experience क्या हुआ है, और कुछ जो है, जो मुझे किसी ना किसी ने बताई है, और जो मेरी research के हिसाब से हैं, जो आप तक पहुँचाने वाला हूँ, correct information है, अब यहाँ पर अलग-अलग आप देख सकते हैं, आपकी screen के उपर अलग-अलग situations मैंने लिखी हुए, कि आपका trial के बाद क्या है, बैसला degree, जो मैंने वीडियो के starting में बोला था, तो इन सभी को हम discuss करते हैं, लेकिन उससे पह है, इसके अंदर जो cyber security है, उसके कुछ videos हैं, यहाँ पर आपको पहले तो यह define कर दिया जाएगा, इतने videos अगर आप देखोगे, 5-5 minute की video है, एक दिन में तो आराम से आप यह सब कुछ देख सकते हो, अगर आप यह देखोगे, इसके अंदर कुछ case studies हैं, किसी के साथ बात क यहाँ पर यह पर यह professors ने, जिससे आपको idea पहले तो यह लग जाएगा, कि आपको cyber security में correct, कौन सी जगा पर जाना है, कौन से cyber security के sub category को choose करना है, इसका answer आपको यहाँ से मिल जाएगा, आपको यहाँ पर A to Z detail में सब कुछ बताया, कुछ case studies हैं, तो अगर आप देखेंगे English में, ध्यान से देखना को समझ में आ जाएगा, captions सब में हैं, तो captions पढ़के हम समझ सकते हैं, तो यह काम आप पहले करो, यह playlist मुझे बहुत time पहले मिली थी, और मैंने सोचा आपको मैं यह दे दूँ, यह बहुत कुछ playlist अपने साथ लेकर आईए, तो आप इस playlist को देख सक करना बहुत help करेगी आपकी, ठीक है, तो यह यहाँ पर हमारा playlist का जो discussion है, वो होता है, खतम, अब हम बात करते हैं, सबसे पहले education section की, education section में हम चीजों को divide कर देते हैं, सबसे पहले मैं बात करूँगा, after 12th, family pressure अगर आपका है college करने के लिए, तो आप cyber security में अपना career कैसे ब इस question का solution में आपको देता हूँ, सबसे पहले मैं bachelor degree का discussion करता हूँ, सबसे पहले आँख बंद करके, जो मैंने bachelor degree यहाँ पर लिखी हुई है, वो अपनी कोई भी local college जो होती है, जो थोड़ी बहुत accredited है, थोड़ी बहुत UGC registered या फिर board registered है, और value है थोड़ी बहुत, तो यह SCIT 3 साल की होती है, BTEC जो होती है, वो 4 साल की होती है, मैं suggest करूंगा अगर आपको पढ़ाए अच्छी नहीं लगती होती है, तो आप BSCIT ले सकते हैं, ताकि जल्दी खतम हो जाए, ठीक है, चूज कर लो BSCIT, और अगर in case, अगर आपके college, आगर आपके आसपास कोई college है, जि सबसे पहले ये चीज़ कर लो, मैं आगे बता रहा हूं, cyber security में कैसे जाओगे, पहले कोई भी एक degree ले लो, पढ़ाई सुरू कर दो, average marks आपके आजाएंगे, अगर आपको IT में knowledge होगा तो, computer में आपको interest है, तो average marks आपके आजाएंगे, आप pass out कर सकतो, 50% से ज्यादा लेकर BACIT और BTEC के अंदर, आराम से हो जाएगा, तो सबसे पहले आपको ये करना है, अगर आपका family pressure कर रहा है, second step जो करना है आपको, ये है part time study, यानि कि college करते करते आपको क्या करना है, रुकना में आपको बहुत सारे essay answers देने वाला हूं, जो आपको बहुत मदद करेंगे, आपको certification की तयारी करना है, आपको cyber security में जाना है, part time study करना है, मैं ये नहीं बोल रहा हूं, certifications देने हैं अभी आपको, जब आप college कर रहे हो, BACIT BTEC कर रहे हो, आपको उसके साथ साथ, certifications की part time study करना है, certificate आपको चूज करना है, कोई भी ए, it can be pen test plus, और it can be OSCP, ठीक है, कोई आप एक certificate को choose कर लो, उसको देना नहीं है, बस उसके लिए पढ़ाई start करो, उसके syllabus को देखो, उसके इसाप से, अपने इसाप से self study start कर दो, आगे मैं अपसर दूँगा, self study अगर नहीं कर सकते हैं, तो क्या करना है, ठीक है, तो ये आपको करना है, 12th के बाद, bachelor degree के साथ OSCP, जैसे ही अपका bachelor खतम होगा, और आपने certification की part time study कर योगी, कुछ bug bounties करे होंगे, नहीं करे हैं, तो कुई बात नहीं, कुछ करे होंगे, कुछ YouTube पर वीडियो देख्योगे, तीन साल के दौरान जब आप bachelor degree कर रहे होंगे, तब आपने ये सब कुछ किया होगा, और आप आपको करना चाहिए, इस फिल्ट से आप पूरे comfortably familiar हो जाओगे, अब आपको क्या करना है, master degree नहीं करने है, अगर आप 12 में हो और अब 12 खतम होने वाला है, तो bachelor degree कर लो, अगर आपका family pressure करते है, master degree नहीं करने है, master degree की जगह आपको क्या करना है, जो certifications के आपने part time study करी है, इन साल तक तो आप यहाँ पर certifications दे सकते हो, तो master degree की जगहा पर आपको certifications करने है, ठीक है, यहाँ पर आप रुख जाओ, अब जो लोग आगे हैं, उनकी में situation जो है, वो बताता हूँ, और आप वीडियो बंद करके मज़ाना, वीडियो को देखते रहो, अब मैं आपको इ bachelor degree, independent choice, यानि कि आपकी bachelor degree जो है, वो खतम हो गई, या आपको, आपके family ने allow करते, आपको जो करना है, वो कर सकते हैं, it's your choice, ठीक है, क्योंकि bachelor degree खतम करने के बाद इतना family pressure नहीं होता है, बड़े हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं, you can take your own decision, और 90% लोगों को अपने decision लेने दिये जाते हैं, अगर वो बच्चा अच्छा नहीं है, तो फिर हो सकता है कि उसको family pressure करेगी, master कर ले, तो पड़ाई लिखाय कर ले, क्योंकि घर पे तो ऐसे बैठा रहता है, लगिन अगर आप interested हो, passionate हो, तो आपकी family आपको pressure नहीं करेगी, bachelor खतम करने के बाद, क्योंकि आ क्या करना है, master degree करनी है, अब मेरे पास यहाँ पर master degree के लिए कुछ secret sources है, कुछ ऐसी चीज़े हैं, जो आपको किसी नहीं ना बताई हो, और अगर बताई हो भी तो correct आपको guide नहीं किया हो, जो मैं करता हूँ, आपका bachelor खतम हो गया, आपने कोई भी IT field को choose किया था, जिसके अ आपर आप options है, जो options को हम discuss करते हैं, ठीक है, सबसे पहले मैं discuss करता हूँ, Stanford का, ठीक है, तो Stanford आपने सुना ही होगा, मैं आपको screen के उपर भी दिखाता हूँ, ठीक है, यह है Stanford, ठीक है, Stanford आपने सुना है, बहुत अच्छा खासा, इसका नाम है, Warren की एक university है, ठीक है, अब यह आपर यह assume करके चलता हूँ, कि यह जो category है, after bachelor degree, independent choice वाली, यह लोग पैसे थोड़े बहुत खर्च कर सकते हैं, master degree के लिए, ठीक है, independent choice आपके पैसे आपको parents देंगे, क्योंकि आजकल सब bachelor के बाद master करने foreign जाते हैं, तो सब के parents करीबन 50 lakh, 260 lakh खर्च करने ही वाले होते हैं, अब यहाँ पर यह जो graduate program है, इसके इंदर आपको, 2 साल का graduate program है, ठीक है, आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, 1 to 2 years average, और 3 years maximum to complete, ठीक है, यह online है, तो आपको 3 साल max to max लगेंगे complete करने के लिए, आपकी मर्जी होती है, complete कितना करना है, कौन से pace में करना है, ठीक ह तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर जो है basically graduate program का course planning है, इसके अंदर आपके पास options है, इसके पैसे कितने होंगे, वो सब कुछ मैं discuss कर रहा हूँ, देखते रहो, ठीक है, यहाँ पर आपको कोई भी यह required course के अंदर से, कोई भी चार complete करने, अपने इसाब से जो भी तो आपको इन तीन मेजर लेकर चलते हैं, computer and network security, introduction to computer networking, introduction to cryptography, तो आपको इन तीन में से कोई भी एक को, मतलब एक के बाद एक चूज करके आपको आपको इसाब से करना होता है, इंडिया की तरह foreign में नहीं होता है, आपको पूछा जाता है, आपको क्या पढ़ना है, वो आपको suggest करूँगा, सबसे पहला यह option कि आप master degree करें, अगर आपका bachelor खतम होगे, अभी तक और आपने मन बनाया cyber security का, यह master degree, यहाँ पर पैसे कितने होगे, उसका discussion कर लेता है, सबसे पहले आपको अगर इसके अंदर जाना है, तो आपको prerequisite क्या होगा, कि confirmed bachelor degree with an undergraduate GPA of 3.0 or better, तो average अगर आपका graduate, undergraduate program, यानि कि bachelor degree के अंदर average marks आयोंगे, average score किया होगा, तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं, यहाँ पर जो fees है, वो मैं discuss कर लेता हूँ, ठीक है, आपके साथ, तो यह जो fees का जो page है, यहाँ पर आप देखेंगे, तो इसकी fees है, $1352 per unit, ठीक है, तो एक unit की $13 3 और है 3, ठीक है, तो 3 और 3 6 होगे, और 6 और 4 10 होगे, ठीक है, तो हम लेकर चलते हैं, कि $1352 जो है, वो एक unit का है, ठीक है, यहाँ पर लिखा हूँ है, $1352 per unit, ठीक है, और हमारे पास total है, यहाँ पर कितने, total हमारे पास 10 unit, तो हो गए $13520, $13520 को अगर हम rupees में convert करेंगे, ठीक है, तो मैं यहाँ पर rupees में convert करता हूँ, अगर आप इसको rupees में convert करेंगे, यहोगा 10 lakh रूपे, और आप अगर foreign में पढ़ने जाते हो master degree करने के लिए, तो वो होता है, करीबन 60 to 70 lakh आपकी हो जाते हैं, तो आप student loan ले सकते हैं, और आप यहाँ पर यह सोच सकते हैं, foreign की country में, foreign की country में पढ़ाई करें, लेकिन online आपको यही रेकर करने हैं, आपके घर के अंदर, ठीक है, तो आपका जो वहाँ पर रहने का खर्चा है, वो बच जाएगा, यह पैसे वालों के लिए मैं बता रहा हूँ, गरीब लोगों के लिए भी बताऊंगा, ठीक है, तो, sorry, I could not say, तो जिनकी financial problem है, उनके लिए मैं बताऊंगा, लेकिन अभी यह जो है, वो जिनके पास अच्छे खासे हैं, situations अपने पैसे afford कर सकते हैं, उनके लिए यह सबसे पहला option है, आगे भी देखो, आपके लिए और भी options है, पैसे इतने नहीं, खर्च करने हैं, कोई बात नहीं, ठीक है, तो यह मैं आपको suggest करूँगा, सबसे पहले मेरी recommendation होगी, Stanford की आपको master degree मिलेगी, cyber security की, जो बहुत बड़ा impact करती है, आपकी life के अंदर, ठीक है, तो यह मैं suggest करूँगा सबसे पहले, second option है, वो है senential college का, ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे, यह senential college है, इसका भ बार ही है, Canada की university है, ठीक है, यहाँ पर program के अंदर आप देखेंगे semester 1 के अंदर, यह कुछ subjects होते हैं, semester 2 के अंदर कुछ subjects होते हैं, तो दो semester हैं, जिसके अंदर आपको cloud security वगेरा सब कुछ सिखा दिया जाएगा, अगर हम tuition fee की बात करते हैं, आप देख सकते हैं, Canadian dollar, लेकिन international को लिकर चलता हैं, अगर आप afford कर सकते हैं, तो tuition fee होती है, 16,000 dollars, जो की बहुत ही average है foreign country के लिए, ठीक है, यह बहुत बड़ा नहीं amount, क्योंकि जब आप foreign पढ़ने जाते हो, तो इससे भी ज्यादा होता है, इसका double होता है, जब आप foreign में पढ़ने जाते हो तब, ठीक है, तो अगर आपने bachelor खतम कर लिया है, तो आप ये वाला option चूज़ कर सकते हैं, एक को Stanford, एक ये, और भी मैं आगे बताता हूँ, ठीक है, तो मैं इस सारी चीजों के link सब कुछ मैं provide करूँगा, गबराने के ज़रूरत नहीं है, ठीक है, अब अगर आपको master degree नहीं करनी है, तो आपको cyber security से जुड़े हुए, जो भी courses है, जो भी degrees है, वो मिल जाएगी, इस मैं भी degree कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर आपको suggest करूँगा, आप अपना जो भी career चूज करना चाहते है, वो यहाँ पर डाल दे, आपको उसके साब से यहाँ पर मिल जाएगा, लेकिन मैं suggest आपके लिए आपके लिए आपके लिए आई-बिम सिक्टार चाहिए, जो प्रॉफेशनल सेटिफिकेट है, वो अगर आप करेंगे, तो आपके लिए बहतर रहेगा, आपके रहेगा, आपके रहेगा, आपके रहेगा, यहाँ पर आपको financial aid, scholarship, सब कुछ मिल जाता है, तो यह एक option है, आपके पास, अगर आपको master degree मितने पैसे नहीं खर्च करने, this is a good option, this is a better option, आपको certificate course करना है, यह certificate course है, ठीक है, तो यह एक option होगे आपके पास, यहाँ पर आप कोई भी चूज करके, आप start कर सकते हैं, अब मैं एक option देता हूँ जो सबसे सस्ता और वो तो आप afford कर ही सकते हैं, और वो particularly बहुत ही अच्छा भी है, जो है upgrade का, ठीक है, तो यह upgrade की भी हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं, upgrade भी आपको कुछ provide करता है, जो की बहुत ही बढ़िया है, तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इसको open करता हूँ, ठीक है, so now you can see, हमने यहाँ पर यहाँ पर हम पहले इसके पैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, ताकि आपको जो है idea लग जाए, यहाँ पर करीबन एक लाख रूपे होंगे, ज्यादा नहीं होंगे, इतना तो afford सब लोग कर सकते हैं, which is 99,000, which is approximately 1 lakh, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर E IIT का certificate provide करती है, IIT, International Institute of Information Technology, Bangalore, IIT का certificate आपको मिलता है, upgrade का नाम सुनाई होगा, आपने बहुत बढ़ी चीज है, education industry के अंदर आजकल, ठीक है, and this video is not sponsored, ठीक है, मैं अपने research के इसाब चो बता रहा हूँ, तो आप यह वाला कर सकते है, advanced certificate program in cyber security, करीबन इसका जो चलेगा, यह कितना चलेगा, सिलिबर से आप देख सकता है, 250 plus hours of content है, ठीक है, और यह upgrade जानी मानी accredited एक चीज है, जहाँ पर अगर आप certificate करते हैं, और आपको IIT का मिलता है, that's better, ठीक है, तो एक लाख रूप का अगर आपका bachelor खतम हो गया, master नहीं करना चाते हैं, तो आप यह कर सकते हैं independent choice के लिए मैं बात कर रहा हूँ, master नहीं करने हैं, तो आपके लिए यह एक option है, तो यह मैंने कुछ आपको चार option बताए, जो चार option आप जो है, basically, opt कर सकते हैं, if you want to do master's or if you do not want to do master's, ठीक है, independent choice, आपके घरवाले आपको force नहीं कर रहे हैं, ठीक है, तो अगर force करते है master के तो मैंने option बता दिये और नहीं करते हैं, तब भी मैंने आपको यहाँ पर options बता दिये, कि आपको certifications program करने हैं, ठीक है, तो यह बात होगी after bachelor degree, अब हम बात करते हैं after 10th, अगर आपका family pressure नहीं है, कि आपको 11, 12th करने ही करने हैं, आपको बोल दिया गए, आपको करने हैं, त आप diploma कर सकते हो, ठीक है, online करोगे तो सस्ता पड़ेगा, अगर offline जाकर diploma करते हो, तो महगा पड़ेगा, थोड़ा बहुत लेकिन कर सकते हैं हर को, अगर 11, 12th नहीं कर रहे हो, तो पैसे ताव की बचने ही वाले है, तो अच्छी चीज़ों के अंदर invest कर दो, ठीक है, अगर science राउंडे, वो IT में होना चाहिए, तो आपके लिए वो बहतर रहेगा, तो आप यहाँ पर diploma option को चूज कर सकते हैं, जो कि आपको ज्यादा तर देगा, complete overview IT का देदेगा, आपको समझा देगा, programming के बारे में, basic, networking के बारे में, basic, सब कुछ IT से related, जो आपको समझ में आ जाए आप हमारी पाट साला के अंदर study कर सकते हैं, आपको भी हम competitive and test plus के लिए prepare करते हैं, azure fundamentals के लिए prepare करते हैं, azure security engineer के लिए prepare करते हैं, ठीक है, पाट साला है, हर महीने 50 रुपे देने हैं, 12 महीने तक, और आप यहाँ पर यह सारी चीजों के लिए prepare हो जाओगे, completely start हो चुका है ज्यादा मैं इसका promotion नहीं करूँगा, ठीक है, क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता है, link दे दूँगा, वीडियो की description में, पाट साला करके लिखा होगा, इसकी link वीडियो दे दूँगा, वो वीडियो देख रहें आप समझ जाओगे, पाट साला है, क्या सबसे सस्ती च यहाँ पर मैं यह link share कर दूँगा, यह पूरा document है, उसकी link share कर दूँगा, यहाँ पर मैं कल एक video बनाने वाला हूं, उसकी link दे दूँगा, ठीक है, तो वो एक जो चीज है, वो आपके लिए अगर आप after 10th जाना चाते है, cyber security में, और सभी लोगों के लिए, कुछ hidden resources मेरे प बात करते हैं, जो की bachelor degree कर चुके है, job कर रहे है, लेकिन अभी वो चातना है कि वो cyber security में जाए, ठीक है, उनको shift करना है, cyber security के अंदर, already doing job experience है, और IT field के अंदर है, ठीक है, IT का background है आपका, तो आपको कैसे cyber security में जाना है, या फिर आपने bachelor degree कप के कर लिए, अभी आप बड़ check की, ठीक है, यहाँ पर options मैंने दे रखें, CISSP, OSCP और CISM, ठीक है, यह जो बड़े-बड़े certificate से, CISSP हर normal बंदा नहीं दे सकता है, इसके लिए को experience बंदा चाहिए, CISSP, मैं मानता हूँ कि इस industry की सबसे बड़ी certifications है, ठीक है, CISSP, OSCP को भी मैं इसके नीचे रखता हूँ, CISSP is the more better option, ठीक है, इसकी मैं पूरी playlist दी है, free में आप पढ़ सकते हैं, इसके लिए beginner तैयारी कर सकते हैं, थोड़ा बहुत advance, आपको कहीं book से मिल जाएगा, वगेरा वगेरा, आप अपने सबसे research करके, कर सकते हैं, वो मेरा काम यहाँ पर नहीं है, मेरा काम है, आपको road दे जोब, अगर आपने job को दो-तीन महीने छोड़ दो, प्रैक्टिस करो, इसके पड़ आप cybersecurity में shift कर पाऊगे, जैसे मैं आगे job का section जो वो discuss करूँगा, cloud security बात करते हैं, cloud security में दो मैं आपको option देता हूँ, एक है CACCSP, और एक है Azure security engineer, AWS security architecture, Google cloud security engineer, मैं समझाता हूँ, CCSP पहले आपको देना, अगर आप देना चाहते हैं, तो CCSP, overall global cloud security certifications है, ठीक है, तो आप ये कर सकते हैं, इसकी भी link video रखे पढ़ाई करने हैं, तो, अगर आपने ये कर दिया, या फिर आपको ये नहीं करना है, तो आपको क्या करना है, कोई भी cloud services के लिए specific आपको prepare करना है, Azure पकड आते हैं, almost 50 hundred rupees होते हैं, ज्यादा नहीं होते हैं, तो आपको वहाँ से भी prepare करना है, आप कर सकते हैं, हर महीने life classes होती है, तो आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर cloud security में जाना है, तो आप ये चीज कर सकते हैं, अगर आपके बस थोड़े बहुत पैसे हैं, आप experience आप job कर रहे हो, पहले से बड़े हो गए हैं, तो आपके लिए ये option है, तो यहाँ पर मैंने सारे अलग-अलग जो path है, जो questions रहता है, उसको clear कर दिया, तो हमने यहाँ पर बात कर लिया education का, अब हम jobs के बारे में हैं, अगली वीडियो में बात करेंगी, यह वीडियो बहु आप intensive भी कर लोगे, जिससे आप job भी find कर लोगे, बहुत कुछ कर लोगे, आपके पास experience भी आ जाएगा, secret तरीका बताने वाला हूँ, जो की जुगार है, ठीक है, तो वीडियो को देखना मत बुलना, यह वीडियो के लिए इतना है रखता है, यह वीडियो को आप लोगो क आप ईयांग का बाईगा, और अट उन्मिला का लोगे, अब घयादा, एलुट जाएगा है, जिसका कई शिल्यो की एह प्योगे, second time झाला हूँ, जिसका में, एक पासुआ है, उिसका का लोगे, तेसका मारे भीज़ियो को देखना हूब ताने पासुमी fact पासुमइंश